कार दोस्तो मुली दरफार में यूट्यूब मा आपका स्वागत है तो आप देख सकते हैं हमारी टाइच की स्प्रिंग कर की लाइन है पानी की तो इसमें एक बड़ी समस्या रहती है पानी लीकेज की तो इसको कैसे दूर करें तो इसका जो कई बारेशा होता है कि इसका जो होसर है रबर का वह भी ठीक है फिर भी पानी है वह लीक होता है तो इसका कारण क्या है मैं आपको पहले बता दू तो इसमें एसा होता है का अगर जो इसमें से जो पानी आता है उसका जो अगर प्रेशर कम है तो प्रेशर कम के इसाब से जो इसका जो इसका जो यह होसर है पूरी तरह से एरटाइट नहीं होता है और पानी है वो लीख होता है और कई बार ऐसा होता है कि मोटर हम बंद करते हैं तब पानी है वो लीख होता है तो इसका एक सोल्यूशन है तो आप देख सकते हैं यह बाइक है उसका टायर का ट्यूब है तो आपको क्या करना है कि अब देख सकते हैं हमारा जो निपल है इसका तो इसकी इतना आपको एक रिंग बना लेनी है तो मैं आपको पेले बता दू केसे इसको ऊपर आपको चड़ानी है तो आप देख सकते हैं मैं आपको इसके आपको उसकी जो माफ है ती नीच या ती नीच की आपको एसे काट लेनी है इसको तब देख सकते हैं हमने इसमें इसे काट ली अभी आमको इस निपल को हमें के ऊपर यह जो मारा ट्यूब है इसका ओ इसे लगा देना है तब देख सकते हैं कि इसे लगाता है कि थोड़ी आपको परेशा नहीं हो सकते इसको लगाने में पर वो कि चड़ जाएगा पर आपको यह से इसको कुमाना है तो यह इसके उपर कि अबुग सखेंज है अब देख सकते हैं कि इस तरह चड़ गहें और यह में इसको कि मत धूशक हैं इसका भी आहएं तो इसमें यह रिंग है वह थोड़ी सी हमको अंदर रखनी है ताकि जम हम इसको इसमें चड़ाए तो यह इसके साथ चला ना जाए और ज्यादा भी नहीं रखना है वरना पाणी का प्रेसर है वह उसमें अब देख सकते हैं कितनी टाइट से इसके अंदर चड़ता है फिर यहां पानी है वह इतना नहीं निकलेगा और इस तरह पानी है वह लिकेज कम कर सकते हैं हुआ कि वह लंगता है